Hello good experience, आज हम Scalar Matrix property डिसकस करने जा रहे हैं, आजन विर्थर्स की, तो देखिए यह पर क्या लिखा हुगा है, कि in Scalar Matrix all आजन वैलूस are same, तो हमारे पास कोई A matrix है, Scalar Matrix, तो 2, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 2, right? तो यह आपकी कोई Scalar Matrix है, 3 x 3 की, Scalar Matrix यही होती है, जिसके डाइगोनल से होते हैं, बाकी अपर और लोवर सारी वैलूस आपके 0 होती हैं, तो यहां पर बने 2, 2, 2 लिया है, तो आगे देखते हैं, तो आगे देखते हैं, in Scalar Matrix all आजन वैलूस are same, then there exist a number of linearly independent non-zero आजन वैलूस equal to number of same आजन वैलूस, तो यहां पर देखें, अभी तक हमने जितना भी पड़ा था, वह सारा के सुल्टा हो गया है आजन वैलूस का, पिछली वीडियो में हमने कुछ important point डिसके थे आजन वैलूस में, उसमें मैंने आपको बताया था कि अगर कोई matrix है उसकी लैम्डा की या तो कोई दो अजन वैलूस सेम हो सकती है, यहां पर तीनों आजन वैलूस डिफरेंट हो सकते हैं ठीक है तो यह तो यह तीन केस में डिस्कुस किया थे डिटेल में अगर आपने नहीं देखा है तो वहां पर डिटेल में जाकर आप समझ सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रवाइड कर दोगे तो देखिए यहां पर मैंने केस यह डिस्कुस किया था कि जो आपकी इसैम आजन वेलू होती है वो कितनी भी हो बट उनकी क्रस्पॉंड़री आपका स्फ़ेक्टर एग्जिस्ट करेगा ठीक है बट यहां पर क्या कह रहा है कि जितने ही नमबर फुस आपकी अग्जिस्स करेंगे तो जो आपनी नम्बर फुसे अपकी अग्जिस्ट करेंगी इसलिए बोलते हैं कि स्केलर मेट्रिक्स प्रॉपर्टी आजन वेक्टर्स में एक स्पेशल केस है ठीक है अब ये स्पेशल केस क्यों है अब ये डिस्कुस करते हैं देखे जितनी नंबर ओफ आजन वेलूस होंगी अगर आप इस मेट्रिक्स को सॉल करों तो इस मेट्रिक्स के आजन वेलूस कितनी आगी तीन आए कि क्या जो कि हमने पढ़ा हुआ है ये अपर और लोवर ट्रेमिलर दोनों मैट्रिक्स है तो अगर आप इसकी आजन वेलूस देखेंगे गाईस तो यहां से आपको क्या आजन वेलूस मिलेगी मेट्रिक्स हो गयी तो ऑगे और कि अगर आजन वेलूस उगर है अब यहां से अगर अगर आजन निकालोगे लेम्डा एक्वल टू के लिए तो कुछ इस तरीका की फार्मूला लगागा अब इसमें आप put करोगे तो यहां से आपको I guess कुछ इस तरह की matrix मिले की what 2-lambda 0,0,0 2-lambda 0,0,0 and again 2-lambda यह आपका X1, यह X2, यह X3 equal to 0 इस तरह के आपको कुछ यहां से मिलेगी ठीक है अब यहां से हम lambda की values को put करेंगी इसमें तो देखिए 2-2,0 again यहां पर 2-2,0 यहां पर 2-2,0 तो in fact और in short आपको यहां से कौन सी matrix मिली 0,0,0 0,0,0 and again 0,0,0 तो यहां से आपको 0 matrix नहीं मिल गए X1, X2, X3 अब आप इसको अगर solve करोगे तो आपको vector की जो values मिलेंगी वह क्या मिलेंगी पूरी 0,0,0 तो यहां से हमें पूरी 0,0,0 matrix मिली यहां से कंपेर कराएंगे तो X1, X2, X3 के लिए आपको यहां पे जो vector आएगा आपका X1 वह पूरा का पूरा 0 आएगा और हमने अल्रेडी पढ़ रखा है कि कभी भी vector आपका क्या होता है 0 नहीं होता है बट यहां पे तो आपकी 0,0,0 matrix आ रही है तो इसलिए guys इसे special case कहते है scalar matrix को because आप यहां पे कोई भी number ले लो वह सेम ही होगा और सेम ही origin values आएंगी तो आपको यहांपे 0-0 Matrix ही मिलेग derecho conquer आपको 0 ही मिलने वाला है तो अब आप क्या करेंगे तो आपको आप क्या करना यहांपे Assume करना है Assume क्या करना है यहाप Assume ये करना है आप को, कि कुई भी मै ein तो इससे हम tackle x equal to 0-10 तो आपको यह करना है कि इस रो में और इस वेक्टर में आप किसी भी एक वैलू को क्या करो कनवर्ट कर दो नोन जीरो में ठीक है मतलब यह आपका जीरो वेक्टर आ रहा है ठीक है हम इसे non zero vector में convert करना है अगर हम इन में से x1, x2, x3 बतलब इस row में किसी भी एक value को अगर 1 मान ले तो क्या आपकी यह जो 0 vector आ रहा है यह non zero vector पर नहीं convert हो चाहएगा बिल्कुल convert हो चाहएगा तहां पर मैं लिख देती हूं कि convert 1 0 vector, 0 vector into non zero vector by assuming itself as 1 ठीक है तो देखिए यहां पर x जो आपका आया है यह x1, x2 और यह x3 है ठीक है और यह आया था आपका क्या 0, 0, 0 अब मैं कह रही हो कि अब इस में से जो vector है आपका यह x में x1, x2, x3 इन में से किसी योग को अब 0 माल लो तो मैंने यहां पर क्या माना है 1 किसको माना है x1 को ठीक है तो यहां पर देखिए 3 possibilities possible है यहां पर आपका और जाएगा 1, 0, 0 ठीक है यह तो अब x1 vector के लिए हो गया है ना? सेम आपको x2 के लिए करना है what x2 के लिए हम क्या कर रहे हैं यहां पर मैं direct लिख रही हूं देखिए x2 के लिए मैंने क्या किया x1, x2, x3 में मैंने किसी एक को 0 माना तो मैंने x2 को sorry x1, x2, x3 में मैंने किसी एक को 1 माना तो x2 के लिए मैंने यह वाले x2 को 0, 1 मान लिया तो हो जाएगा 0, 1, 0 and same काम मैंने x3 के लिए किया, अब मैंने यहां पर x3 को, x3 के लिए मैंने x3 को बन मान लिया, ठीक है तो 0, 0, 1 तो देखें guys, अब x1, x2 और x3 तीनों ही क्या हो गए आपके non-zero vector मतलब यहां पर अब आपकी x1, x3, x1, x2, x3 eigen vector क्या करने है, तीन eigen vector आपके यहां पर क्या करने है, exist करने है, ठीक है 3 eigen vector exist, तो यह case था guys, again मैं आपको फिर से समझा दे रही हूँ, देखें, scalar matrix में जब भी आप lambda की eigen values अगर सेम आ रही है, तो उनकी values आप बार बार रखोगे, तो आपको हर बार जितनी बार आप values रखेंगे, उतनी बार आपको सेमी vector मिलेगा, और वो आपका क्या होगा, 0 vector आ होते हैं, eigen vector, वो कभी भी 0 नहीं होते हैं, कभी 0 नहीं हो सकते हैं, तो 0 vector आपका exist ही नहीं करेगा, but हमने सब कुछ सही किया था, तो scalar की property यह ही है, तो वहाँ पे 0 vector आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, तो हमने क्या किया, कि खुद से हमने assume कि हम किसी 1, x1, x2, x3 में किसी 1 को 1 मा लिया, तो x1 के लिए आपको value क्या मिली, 1, 0, 0, x2 के लिए again हमने 1 माना, तो 0, 1, 0, and x3 के लिए हमने again 1 माना, तो 0, 1, 0, अब बहुत से लों बोलेंगे, भाई हम x2, x1, x2 को लिए क्यों नहीं मान सकते हैं, हमें सिर्फ एक value के लिए, एक x1, x2, x3 के लिए, हमें सिर्फ इ इसी था, हमने 1 assume किया, x1 को, x1 के लिए, 100, x2 के लिए, 0, 1, 1, and x3 के लिए, 001 मिला, तो इसी तरीके से आपको questions में भी assume करना है, अगर आपको scalar property पे based eigenvector में question आ जाते हैं, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी होगी, ये बहुत important point है guys, इसे दिमाग में जरूर अगर आपको कोई भी question हो, या कोई भी worry हो, तो नीचे मुझे comment में करके पूछ सकते हैं, तो मिलते हैं हमारे next video में, तक के लिए, bye bye